Bio combination medicine किस डिजीज में दी जाती है वो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। 28 bio combination मेडिसिन होते हैं जिसे हम BC भी कहते हैं, और ये किस डिजीज में दी जाते हैं एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। BC1 या bio combination 1 जो है एनीमिया में दिया जाता है, खून की कमी में। नेक्स्ट है bio combination 2 या BC2, इसे अस्थमा में दिया जाता है। bio combination 3 की बात करें या BC3 की बात करें तो इसे कॉलिक में दिया जाता है, पेट दर्द में। ये bio combination 4 जो है कॉन्स्टिपेशन, जो कब्ज होता है उसमें दिया जाता है। और bio combination 5 की बात करें तो कोराइजा में दिया जाता है। और BC6 या bio combination 6 में कफ, कोल्ड, कैटरा ये तीनों में दिया जाता है। bio combination 7 की बात करें तो ये केवल डायबिटीज़ में दिया जाता है, शुगर रोग में। bio combination 8 की बात करें तो ये डायरिया में दिया जाता है और बहुत ही इफेक्टिव होता है। BC9 है जिसे डिसेंटरी पेचिस में दिया जाता है। और BC10 जो है इनलार्ज टॉन्सिल, जब टॉन्सिल्स बढ़ जाता है तो इसमें दिया जाता है। BC11 जो है फीवर में दिया जाता है। BC12 जो है हेडेक में दिया जाता है। और BC13 जो है ल्यूकोरिया में दिया जाता है। BC14 जो है मीजल्स यानी कि खसरा में दिया जाता है। BC15 की बात करें तो ये मेंस्ट्रुअल ट्रबल, महीने का सही ढंग से ना आना, उसमें दिया जाता है। और BC16 जो है नर्वस एक्सट्रैक्शन में दिया जाता है। BC17 जो है पाइल्स में दिया जाता है। और BC18 pyorrhoea में। BC19 की बात करें तो रूमेटिज्म यानी कि गठिया रोग में दिया जाता है। BC20 की बात की जाए तो स्किन डिजीज में इसको दिया जाता है। और BC21 को टीथिंग ट्रबल, दांत दर्द या दांत की कोई भी समस्या हो उसमें दिया जाता है। BC22 को स्क्रोफुला यानी कि गलसुआ या कंठमाला, कंठमाला भी कहा जाता है या गलसुआ कहा जाता है, इसमें दिया जाता है, या ग्वाइटर भी कहा जाता है। और BC23 जो है टूथेक, दांत दर्द में ये भी दिया जाता है। BC24 जो है एक टॉनिक है, नर्व और ब्रेन के लिए बहुत ही अच्छा है। BC25 जो है एसिडिटी, फ्लैचुलेंस और इंडाइजेशन में दिया जाता है। BC26 जो है इजी पार्चुरेशन यानी कि आसान डिलीवरी को और आसान बनाने के लिए इसमें दिया जाता है, प्रसव यानी कि प्रसव को आसान बनाने के लिए। और BC27 जो है लैक ऑफ वाइटलिटी के लिए दिया जाता है। और BC28 general tonic होता है। और 28 ही जो होता है BC होता है यानी कि बायो कॉम्बिनेशन। एक होता है 5 फॉस जिसे जनरल टॉनिक ऑफ नर्व के नाम से भी जाना जाता है और इसमें दिया जाता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।